क्या आपकी इम्यून सिस्टम कमज़ोर है? और क्या आपकी पाचन तंत्र भी कमज़ोर है? और शरीर में प्रोटीन, फाइबर, विटामिन की कमी है? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसके सेवन से आपकी इम्यून सिस्टम को मजबूत कर सकते हैं, पाचन तंत्र को भी ठीक कर सकते हैं और साथ में प्रोटीन, फाइबर, विटामिन की कमी को भी दूर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रतिमा और मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं चने की पत्तियों से बनी शुष्की रेसिपी, जिसे आप घर पर बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए आज की इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर 500 ग्राम चने की पत्तियों को लिया है। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। चने की शुष्की बनाने के लिए कोमल कोमल पत्तियों को लेना है। आप देख सकते हैं इस तरीके से तोड़ने पर बड़ी आसानी से टूट रही है, मतलब चने की पत्तियां कोमल हैं। अब किसी बर्तन में इन सभी पत्तियों को डालें। मैंने यहाँ पर कढ़ाई को लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सभी पत्तियों को कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब गैस ऑन कर दें और साथ ही इसमें दो ग्लास पानी डालें। अब स्वाद के अनुसार नमक डालें और अच्छे से मिक्स कर दें। इसमें अगर आप नमक डालते हैं तो बहुत दिनों तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, जिससे चने की शुष्की जल्दी खराब नहीं होंगे। यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे ढककर 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम में पकने दें। यहाँ पर लाइट जो है वो कट चुकी है, इसके लिए सॉरी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं 10 मिनट हो चुका है। अब इसे पलट लेंगे और 3 मिनट के लिए फिर से ढककर पकने देंगे। 3 मिनट के बाद आप देख सकते हैं पत्तियां अच्छे से पक चुकी है। अब इसे निकाल लें और ठंडा होने दें। यहाँ पर चने की पत्तियां ठंडा हो चुकी है। अब इससे सारे पानी को निचोड़ लें। यहाँ पर मैंने सभी पानी को निचोड़ लिया है। अब इसमें 2 चम्मच सरसों का तेल डालें और अच्छे से मिक्स करें। इस तरीके से तेल डालने पर चने की शुष्की खराब नहीं होंगे, जिस तरीके से अचार खराब नहीं होते हैं। तो तेल का यूज़ ज़रूर करें अगर आपको लंबे समय के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो। अब यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे धूप में सुखा देंगे। इसे सुखाने के लिए किसी कपड़े को लें और धूप में बिछा दें। आप देख सकते हैं मैंने कपड़े को धूप में बिछा लिया है। अब इसके ऊपर पतला पतला फैला देंगे ताकि ये अच्छे से सूख जाए।
यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से फैला लिया है। अब इसे तीन से चार दिन के लिए सूखने देंगे ताकि ये अच्छे से सूख कर क्रिस्पी हो जाए। चार दिन के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं पत्तियाँ अच्छे से सूख कर एकदम क्रिस्पी हो गई है। अब इसे धूप से उठा लें। अब यहाँ पर देखिए चने की शुष्की अच्छे से सूख चुकी है। इस तरीके से मसलने पर आसानी से टूट रही है। इसी तरीके से सभी शुष्की को मसल कर तोड़ लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने शुष्की को अच्छे से मसल कर तोड़ लिया है। हमारी स्पेशल चने की शुष्की बन चुकी है। आप चाहें तो इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसे पॉलीथीन या डब्बे में भरकर रख दें और आसानी से साल भर यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर पॉलीथीन में भर लिया है। अब इस चने की शुष्की का सब्जी बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी चने की शुष्की को लिया है। अब इसके लिए मैंने यहाँ पर मीडियम साइज के 10 से 12 टमाटर को अच्छे से धो लिया है। अब इसे छोटे-छोटे पीस में काट लें। टमाटर हमें थोड़ा ज़्यादा ही यूज़ करना होता है चने की शुष्की बनाने के लिए, तभी ये टेस्टी लगते हैं, क्योंकि इस रेसिपी में ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं किया जाता है। अब यहाँ पर टमाटर को मैंने काट लिया है। अब आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालें, छः से सात लहसुन की कलियाँ और साथ में हरी मिर्च डालें और इनका पेस्ट बना लें। यहाँ पर पेस्ट बनकर के तैयार है। अब कढ़ाई को गर्म करें। कढ़ाई के गर्म होते ही दो चम्मच तेल डालें और गर्म होने दें। तेल के गर्म होते ही आधी चम्मच सरसों डालें और सरसों को चटकने दें। सरसों के चटकते ही हल्दी के पेस्ट को डालें और आधा मिनट के लिए भून लें। अब टमाटर को डालें और अच्छे से ढककर मीडियम फ्लेम में पकने दें, जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटर सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालें। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच नमक का यूज़ किया है। अब इसे ढककर टमाटर को अच्छे से गलने दें। जिस तरीके का टमाटर की चटनी होती है बस उसी तरीके का पकाना है।
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटर गल चुकी है। अब इसका रस्सा तैयार करेंगे। तो इसमें दो ग्लास पानी डालें और अच्छे से मिक्स करें। अब ढककर इसे उबलने दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ चुकी है। अब इसमें चने की शुष्की को डालें और अच्छे से चलाते हुए मिक्स करें। यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसे ढककर तीन मिनट के लिए पकने दें। तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं चने की शुष्की पक चुकी है। अब गैस बंद कर दें और इसे निकालकर सर्व करें। आप इसे चावल के साथ में सर्व करें। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ऊपर से हरा धनिया पत्ती डालें और मिर्च अचार के साथ सर्व करें। साथ ही अगर आप मिर्च अचार हो तो क्या बात है, खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। अगर आप इस तरीके से नींबू के रस में बनी मिर्च अचार बनाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक में जाके देख सकते हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोटीन, फाइबर, विटामिन से भरपूर चने की पत्तियों से बनी शुष्की सब्जी बनकर के तैयार है और ये आपके पाचन तंत्र और इम्यून सिस्टम को सुधारने में भी मदद करता है। अगर आपको आज की ये चने की शुष्की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि इसी तरह की रेसिपी मैं हमेशा लाते रहती हूँ। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।